नमस्कार, न्यूज नेशन पर चैंपियंस की जंग देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मोनू चहल, हमारे साथ अखिल गुप्ता भी हैं। भाई मजा आ गया दोस्तों, अगर जीत हो तो ऐसी हो भाई। आरसीबी की ने जो टॉप फोर में जो एंट्री मारी है भाई, बड़ी गजब की एंट्री मारी है। और इस मैच में अगर आप बारीकी से देखोगे तो यश दयाल आई थिंक इस मैच के हीरो बने हैं। उन्होंने क्या कमाल की गेंदबाजी की है और आउटस्टैंडिंग ये विक्ट्री है आरसीबी के फैंस के लिए और ना सिर्फ हम सबके लिए, क्योंकि यार बड़ा इंजॉय हुआ। मैच इस तरीके का होगा शायद किसी ने उम्मीद नहीं की थी अखिल जी, लेकिन आरसीबी के सफर को कैसे देखते हो और इस जीत को आप कैसे देखते हो?
मैंने बिल्कुल उम्मीद नहीं की थी कि इस तरह का मुकाबला देखने को मिलेगा। कल ऐसा लग रहा था कि कल एक नॉर्मल मैच नहीं है, कल एक सेमीफाइनल नहीं है, कल IPL 2024 का फाइनल मैच खेला गया ऐसा प्रतीत हो रहा था। जिस तरीके का इंटेंशन सीएसके ने दिखाया, जो एटीट्यूड आरसीबी ने मैदान पे पेश किया, काबिल तारीफ था। मतलब एक महीना पहले तक हम देख रहे थे ये टीम पॉइंट्स टेबल में नंबर दस पे थी मोनू, सब अंडर एस्टिमेट कर चुके थे। मैंने तो खुद कह दिया था कि आरसीबी के बस की बात नहीं है, ये आते हैं चौदह मैच खेलने के लिए, ट्रॉफी जीतना इनकी किस्मत में ही नहीं है। लेकिन जो पलटवार आरसीबी ने किया है, और जो हम हमेशा कहते हैं कि ये पलटवार नहीं, ये चमत्कार है, और ये आरसीबी का वाकई में एक बड़ा करिश्मा आरसीबी ने करके दिखाया। लगातार छह मैच जीते, IPL हिस्ट्री की पहली ऐसी टीम बनी जिसने सात में से केवल एक मैच जीता था। उसके बाद लगातार छह मुकाबले जीतते हुए प्लेऑफ का टिकट कटाया। अद्भुत मजा आ गया।
बिल्कुल मजा आ गया। लेकिन जो सीएसके के फैंस हैं भाई, उनको भी कहीं ना कहीं हार चुभेगी जरूर भाई। अगर अखिल जी से पूछा जाए सीएसके के लिए भाई कहाँ चूक हो गई, क्या वो आखिरी ओवर में 17 चाहिए थे, यश दयाल गेंदबाजी कर रहे थे, क्या वो इस मैच का टर्निंग पॉइंट था? क्योंकि वहां पर पहली गेंद पे ही छक्का आ गया था। वैसे दोस्तों आखिरी ओवर का रोमांच भी हम आपको दिखाने की कोशिश करते हैं ग्राफिक्स के जरिए, जिस मैच जब यश दयाल गेंदबाजी कर रहे थे और सामने धोनी थे, धोनी ने पहला शॉट स्टैंड्स में जाके मारा था, लगा था पांच में ग्यारह रह गए। अब चीजें आसान हो गई हैं। अब वैसे अखिल जी क्या कहेंगे उस मैच, उस ओवर के बारे में?
मनु आखिरी ओवर था, यश दयाल सामने थे तो कहीं ना कहीं मैं कॉन्फिडेंट था कि यार ठीक है, यश दयाल सामने इतनी पिटाई इनकी होती है, पांच छक्के, क्योंकि रिंकू सिंह ने आखिरी ओवर में पांच छक्के जड़े थे कि धोनी कर देंगे कमाल।
हम्म जी
हालांकि पहली बॉल पे 110 मीटर का बड़ा ही कमाल का छक्का, इस सीजन धोनी ने कई सारे छक्के लगाए, लेकिन इसको मैं सबसे हाई रेट करूंगा, बड़ा कमाल का छक्का था।
बिल्कुल।
और लेकिन उसके बाद अगली गेंद पर विकेट मिलता है एमएस धोनी का।
ये
आपके सामने ग्राफिक्स के जरिए हम दिखा भी रहे हैं यश दयाल का आखिरी ओवर, एमएस धोनी पहली बॉल पे 110 मीटर का छक्का, उसके बाद अगली बॉल पे एमएस धोनी ने फिर से एक बड़े शॉट के लिए गए, गेंद बदल चुकी थी, गेंद बदल चुकी थी, जिसका फायदा यश दयाल को मिला और उन्होंने महेंद्र सिंह धोनी को आउट कर दिया।
हम्म
अब यहाँ से सिचुएशन बहुत खराब हो चुकी थी सीएसके के लिए, करो या मरो, अब करना ही था। शार्दुल ठाकुर आए बल्लेबाजी के लिए, डॉट बॉल, अगली बॉल पे शार्दुल ने सिंगल लिया, तब तक जो प्लेटफॉर्म था सीएसके के हाथ से निकल चुका था। आखिरी दो गेंदों पे कोई भी बड़ा शॉट खेले, दस रनों की जरूरत थी, लेकिन रविंद्र जडेजा डॉट डॉट और यश दयाल आरसीबी की जीत के सबसे बड़े नायक बनकर सामने आए।
बिल्कुल नायक बनकर सामने आए। जो चेंज ऑफ पेस था, जो बैक ऑफ लेंथ गेंद थी और एमएस धोनी वो जो मिस हिट हुआ कहीं ना कहीं वो, और पीछे स्वप्निल सिंह थे जिन्होंने कैच पकड़ा था, वो कैच नहीं आई थिंक वो मैच पकड़ा था। लेकिन यश दयाल की जितनी तारीफ करें उतनी कम। अखिल जी मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, पिछला ही तो सीजन था जिसमें पांच छक्के लगाए थे, <laughs> रिंकू सिंह ने स्टार बन गए थे केकेआर की जीत के, और रिंकू सिंह ने भी इनफैक्ट इमोशनल मैसेज किया है और उन्होंने लिखा है कि आप भगवान जब करता है ना चीज़ें तो अच्छी ही करता है। और यहाँ पर उन्होंने बेबी का यूज किया था वैसे यश दयाल के लिए, लेकिन यश दयाल का अगर आप करियर देखें भाई, वो बंदा जो पांच छक्के लगाए थे आखिरी ओवर में, अट्ठाईस चाहिए थे, लेकिन इस मैच में अंडर प्रेशर मैच में हम हमेशा कहते हैं अखिल जी कि कुछ गेंदबाज ऐसे होते हैं जो बिखर जाते हैं और कुछ निखर जाते हैं। यश दयाल तो निखर कर सामने आए अखिल जी।
निखर कर सामने आए, मतलब देख लीजिए पांच छक्के पड़े थे, उसके बाद वो जीटी की प्लेइंग इलेवन से बाहर हो जाना, उनका पाँच सात किलो वजन भी कम हो गया था। हार्दिक पांड्या ने एक बयान दिया था कि यार उनकी तबीयत काफ़ी ख़राब है इसलिए वो प्लेइंग इलेवन का हिस्सा नहीं है। उन्होंने कम से कम पाँच से सात किलो वजन अपना लूज भी किया है, वेट लूज किया है, लेकिन IPL 2024 में जीटी ने रिटेन नहीं किया। आ, किस्मत चमकी आरसीबी के लिए, आरसीबी ने प्लेऑफ में इनको ऑक्शन में खरीदा और अब देख लीजिए, हालांकि इस सीजन काफ़ी मार उनको पड़ी थी, बार बार लग रहा था कि यार यश दयाल अब तो पाँच छक्के पड़ चुके हैं, इनकी इकॉनमी, लेंथ, लाइन, सब एक्यूरेसी सब कुछ हिल चुकी है, लेकिन कल पहली बॉल पे छक्का पड़ा, उसके बाद जो उन्होंने गली परिवर्तन किया, जिस तरीके सही टप्पे पे बॉल डाली, एमएस धोनी को विकेट आउट किया, ये वाकई में आरसीबी जीत के सबसे बड़े हीरो थे। और मैं कहूंगा ना कि सीएसके ने गलती क्या कर दी मोनू, सीएसके ने टॉस जीता, पूरे मैच में उनसे बस एक काम अच्छा हुआ था, उन्होंने टॉस जीता, लेकिन टॉस के बाद ही जब ऋतुराज गायकवाड़ ने कहा कि प्लेइंग इलेवन में अजिंक्य रहाणे खेल रहे हैं, मैं अजिंक्य रहाणे का फेवरेट, मतलब मुझे बहुत अच्छे लगते हैं अजिंक्य रहाणे, बहुत अच्छे बल्लेबाज हैं, लेकिन इस सीजन उन्होंने अच्छा खेला नहीं है। आपके पास समीर रिजवी थे, और जब आपको पता है कि यार बारिश का सिनेरियो बन रहा है, डीएलएस मेथड कहीं ना कहीं यूज होगा, आपको ये चीज़ें दिमाग में कैलकुलेट करनी चाहिए थी। आपको समीर रिजवी को आपने इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे चुना, लेकिन इंपैक्ट प्लेयर शिवम दुबे भी थे। अब जब जाहिर सी बात है शिवम दुबे होंगे, समीर रिजवी होंगे, आप डेफिनेटली शिवम दुबे को लेके जाएंगे। उन्होंने डिसअपॉइंट किया, पंद्रह गेंदों में सात रन बनाकर आउट हुए, लेकिन अजिंक्य रहाणे की जगह प्लेइंग इलेवन में शिवम दुबे होने चाहिए थे, इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर समीर रिजवी आने चाहिए थे, ताकि एक ऐसा बंदा प्लेइंग इलेवन में होता जो ताबड़तोड़ रन बना के देता। और अगर समीर रिजवी होते, शायद आज हम बात कर रहे होते आरसीबी की हार की और सीएसके की जीत की।
और बिल्कुल, और आपने एक चीज़ और नोटिस की होगी अखिल जी कि मैंने तो ये देखा भाई अभी तक चाहे फॉर्मेट कैसा भी हो भाई आगे से मैच फिनिश किए जाते हैं। अब इस मैच में अगर आप देखोगे तो एम एस धोनी जिनसे बड़ी उम्मीद थी इतना नीचे आए, उनसे पहले मिचेल सेंटनर आ गए दोस्तों, अगर आपको याद हो भाई मिचेल सेंटनर, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि उनसे हिटिंग नहीं होती, लेकिन उस समय अगर एम एस धोनी आते तो सिनेरियो कुछ अलग हो सकता था।
हम्म
अखिल जी आप भी मानते हैं, वैसे भी देखा जाए ऋतुराज गायकवाड़ और शिवम दुबे ये दो ही तो स्टार है इस टीम के लिए, लेकिन बैटिंग तो फिर भी दिक्कत थी, तो ऐसे में क्या एम एस धोनी को थोड़ा ऊपर आना चाहिए था?
बिल्कुल आना चाहिए था।
हम्म
जब उन लोग कह रहे हैं ना कि यार नहीं ऊपर नहीं आए क्योंकि धोनी घुटने के दर्द से परेशान है, यार फिर तो सिंपल सा फंडा है, आप बाहर बैठिए, आप मत खेलिए।
हम्म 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 हम्म
फैंस के लिए खेलना खेलना नहीं होता, आप हमेशा टीम के लिए खेलते हैं, टीम सर्वोपरि होती है, टीम से बढ़ के कुछ नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन उसके बाद अगर आप फैंस के लिए खेल रहे हैं तो फिर कोई मतलब ही नहीं बनता आपका IPL खेलने का।
हम्म हम्म
हालांकि धोनी बहुत बड़े प्लेयर हैं, लेकिन उनको ऊपर आना चाहिए था।
हम्म
कहीं ना कहीं दो हज़ार उन्नीस को जो सेमीफाइनल था ना, इंडिया वर्सेज न्यूजीलैंड, ये कंडीशन बहुत हद तक वैसी बन चुकी थी कि धोनी नंबर सात आठ पे बैटिंग करने आए, जडेजा अकेला ऐसा खिलाड़ी है जो हिट कर रहा है।
हम्म हम्म
कल के मैच में जडेजा अकेले हिट कर रहे हैं, उसका प्रेशर कहीं ना कहीं जडेजा के ऊपर भी पड़ा, क्योंकि एक एंड से वो मारे जा रहे थे, दूसरे एंड से बंदा क्या कर रहा है, सिंगल रोटेट कर रहा है, डबल ले रहा है।
हम्म हम्म
हालांकि तेरह में पच्चीस किए, लेकिन वो ये और बेहतर हो सकते थे। धोनी अगर ऊपर आते या फिर ठीक है सेंटर के बाद भी धोनी आए हैं, उसको स्ट्राइक रेट को और बेहतर कर सकते थे। जडेजा के ऊपर से प्रेशर हटता, शायद सीएसके मैच जीत जाता।
बिल्कुल सीएसके मैच जीत जाता और फैंस भी इस वक्त जो सीएसके के फैंस हैं, जो यूजर्स, वो भी यही सवाल पूछ रहे हैं कि एमएस धोनी क्यों नहीं ऊपर आए। और साथ ही साथ दूसरी चीज ये भी तो थी ना, जो कैचेज छोड़े हैं भाई, कैमरून ग्रीन का कैच छोड़ दिया फील्डिंग में, फील्डिंग ने भी बड़ा डिसअपॉइंट किया है सीएसके की। अखिल
बिल्कुल डिसअपॉइंट किया है, कई सारे कैचेस मिस हुए। उल्टा आरसीबी को देखो, फाफ डुप्लेसिस का कैच जो मिड ऑफ पे पकड़ा है मिचेल सेंटनर का, स्पाइडरमैन बन गए थे यार, एक हाथ से वो कैच लपका और वो कहीं ना कहीं टर्निंग पॉइंट भी था।
बिल्कुल।
एमएस धोनी का भी टर्निंग पॉइंट था, लेकिन सीएसके आप एक्सक्यूज नहीं दे सकते कि यार मैदान गीला था, हमने रिस्क नहीं लिया प्लेयर की इंजरी का, बॉल गीली थी, हाथ से फिसल रही थी। वही सिचुएशन आरसीबी के लिए भी थी। आरसीबी की टीम में भी कई सारे इंटरनेशनल प्लेयर हैं जो वर्ल्ड कप में खेलते हुए नजर आएंगे, उन्होंने भी इंजरी फ्री होकर मैच खेला, टीम के लिए मैच खेला, इंटेंट वो दिखाया, वो एटीट्यूड एससीएसके के अंदर बिल्कुल भी नहीं था। शुरू से लग रहा था कि ये प्लेयर तो थके हुए लग रहे हैं, ये जीतने के लिए खेल ही नहीं रहे हैं, वो इंटेंट मिसिंग था और रिजल्ट हमारे सामने कि सत्ताईस रनों से ये टीम ये मुकाबला हार गई।
अच्छा ठीक है, हमने अखिल जी सीएसके की बात कर ली, आरसीबी की बात कर ली, लेकिन अब दोस्तों क्या होगा? क्योंकि अब भाई पहले आठ मैचों में से सात मुकाबले हारे, पहले आठ में से सात हारे, उसके बाद लगातार छह जीते, जीत का छक्का लगा दिया, अब प्लेऑफ में भी चली गई टीम।
मज़ा तो अभी आएगा।
अब बाईस तारीख को एलिमिनेटर होगा, ये डिपेंड करेगा एसआरएच होगी, आरआर होगी, जो भी टीम होगी, लेकिन ये टीम तो बड़ी खूंखार हो गई है लगातार मुकाबले जीतकर। अखिल जी अब आगे का सफर कैसे देखते हैं, क्या ये टाइटल उठाने वाली टीम अब?
मोनू वो कहते हैं ना खूंखार शेर और भी खतरनाक हो जाता है और भूखा शेर है आरसीबी यार, सोलह साल से ट्रॉफी नहीं जीती है और जिस तरीके से प्लेऑफ में पहुंचे, अनएक्सपेक्टेड, किसी ने नहीं सोचा था कि ये टीम प्लेऑफ में पहुंचेगी। virat kohli को क्रेडिट जाता है, यश दयाल को क्रेडिट जाता है, फाफ डुप्लेसिस कहते हैं ना बड़े मैच का प्लेयर, बड़े मैच पे आके उन्होंने रन बनाए, मैन ऑफ द मैच रहे। मैक्सवेल ने अच्छी बल्लेबाजी के लिए एंड में आके कैमियो रोल जो प्ले किया और पहली बॉल पर ऋतुराज गायकवाड़ को आउट करना, ये टीम बहुत खूंखार बन चुकी है। और पता नहीं मुझे क्यों बार बार ऐसा लग रहा है, मैं राजस्थान रॉयल्स का फैन हूँ लेकिन फिर भी कह रहा हूँ कि मुझे डर लग रहा है, मुझे डर लग रहा है, मुझे कहने में कोई शर्म नहीं आ रही, बिल्कुल भी शर्म नहीं आ रही है कि आरसीबी की टीम खतरनाक हो चुकी है और ये फाइनल खेलने वाले हैं।
दोस्तों आपको क्या लगता है आरसीबी की टीम फाइनल खेलेगी? कमेंट बॉक्स में आप, आप भी राय दे सकते हैं। और अगर देखें आरसीबी की टीम बैटिंग सुपरहिट थी, बॉलिंग उससे भी जबरदस्त हो गई पिछले तीन चार मैचेस में। अगर आप देखोगे बैक इन फॉर्म आ गए हैं, चाहे सिराज हो, यश दयाल, इनफैक्ट आपने देखा ही होगा लास्ट और कैसा किया था। इसके अलावा लॉकी फर्ग्यूसन बड़ी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, करण शर्मा अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, मैक्सवेल विकेट्स ले रहे हैं। और ऐसे में अगर देखा जाए फील्डिंग तो और बिंदास हो गई है। फील्डिंग अगर आपने देखी हो, वही स्वप्निल सिंह का जो कैच था या आपने जो बात की फैफ का जो कैच था, तो अब ये टीम के पास राइट कॉम्बिनेशन भी आ गया अब तो।
फाइव
अखिल
राइट कॉम्बिनेशन है, फील्डिंग बड़ी दुरुस्त है, बल्लेबाजी एक नंबर हो रही है। virat kohli भी अब तो दबाव वाले मैच में रन बना रहे हैं, कल 47 उनके बल्ले से निकले। गेंदबाजी इस टीम का तो सबसे बड़ा कंसर्न रहता है ना, बल्लेबाजों को लेके कभी रहता ही नहीं है, गेंदबाजी को लेके रहता है। और कल एन मौके पर जिस तरीके से गेंदबाजी ने परफॉर्म करके दिया, बड़े विकेट्स लिए। हालांकि ऋतुराज गायकवाड़ को आउट करने के बाद जब उन्नीस पे डेरिल मिचेल को आउट किया, एक पार्टनरशिप पनपी थी मोनू अजिंक्य रहाणे की, लेकिन उसके बाद जिस तरीके से आरसीबी के बॉलर्स ने कमबैक किया, करण शर्मा को भी क्रेडिट मैं दूंगा, क्योंकि जिस तरीके का विकेट था, स्लो विकेट, उस पर अच्छी गेंदबाजी करना, टर्न उनकी बॉल काफी हो रही थी।
बिल्कुल। बिल्कुल।
स्वप्निल सिंह ने अच्छे टप्पे पे बॉल डाली और कैच जिस तरीके का पकड़ा एम एस धोनी का, क्रेडिट जाता है आरसीबी की पूरी टीम को। मोहम्मद सिराज ने ऐन मौके पे आके ना सिर्फ आरसीबी फैंस की बल्कि टीम इंडिया के फैंस की भी दुविधा कम कर दी है कि वो बंदा फॉर्म में है। अब हमारे पास बुमराह अकेला नहीं है, सिराज भी है जो कि फॉर्म में वापस आ चुका है।
बिल्कुल फॉर्म में वापस आ चुका है। लेकिन अखिल जी एक चीज़ और बताइए हमें, जो बाकी की टीम है, चाहे केकेआर हो, आरआर हो, एसआरएच हो, भाई आरसीबी में ऐसा क्या आपको, आपको फैक्टर लगता है?
जी
पहले हम कहते हैं केजीएफ फैक्टर है, वो भी है, लेकिन अब कोई और आपको नजर आता है यार इस टीम में मोनू ना ये एक स्पार्क है जो बाकी टीमों से इस टीम को अलग बनाता है, क्या चीज़ है ऐसी?
मनु विराट virat kohli, जब virat kohli जिस टीम में होंगे ना यार, उस टीम का एटीट्यूड देखते ही बनता है।
हम्म
आप कल देख लीजिए ना, हम हमेशा कहते हैं कि यार विकेट फला बॉलर ले रहा है, कैच कोई पकड़ रहा है, लेकिन सेलिब्रेशन किसका होता है?
बिल्कुल।
सेलिब्रेशन केवल virat kohli का होता है। वो इस टीम को और मजबूती देते हैं। स्ट्रेंथ इस टीम की सबसे बड़ी virat kohli है, इस टीम की सबसे बड़ी ताकत आपकी स्क्रीन पर देख भी रहे हैं आप, virat kohli, फाफ डुप्लेसिस जिस तरीके की ओपनिंग कर रहे हैं, और डीके और उन्होंने अपने इंटरव्यू में भी कहा कि यार virat kohli मतलब पूरी टीम ने बचा लिया, मुझे लग रहा था कि शायद ये मेरा आखिरी मैच होगा, <laughs> लेकिन अभी मैं एक आध मैच और खेलने वाला हूँ। ये वाकई में virat kohli इस टीम की सबसे बड़ी स्ट्रेंथ, पॉजिटिविटी, ताकत है।
बिल्कुल ताकत है, और विराट हो जहां पर तो फिर ऑब्वियसली बात ठाठ होना लाजमी है। लेकिन virat kohli 700 प्लस रन हो गए इस सीजन में, और ना आपको याद होगा दोस्तों 2016 में विराट का बल्ला चला था, खूब चला था, लेकिन 1% से 100% बनाना, अब ये विराट का स्टेटमेंट भी थी और वो सच साबित कर दिया अखिल जी।
बिल्कुल, और ये कंफर्म हो चुका है कि ऑरेंज कैप तो अब इनके सर पे ही रहेगी। अब sanju samson एक शतक अगर मार दें तो सकता है कि कुछ फेरबदल देखने को मिल जाए, लेकिन अब कोई बल्लेबाज इनको छूने वाला नहीं है।
बिल्कुल।
ऋतुराज गायकवाड़, उनका खेल खत्म हो चुका है IPL 2024 से। virat kohli एक बार फिर से ऑरेंज कैप अपने घर पे लेके जाएंगे। ये बहुत बड़ा पॉजिटिव नोट होने वाला है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले टीम इंडिया के लिए। जिस तरह की फॉर्म किंग कोहली ने दिखाई है, बड़ा मजा आ रहा है virat kohli को बल्लेबाजी करता देख। सात सौ रन यार लगातार हर मैच के बाद virat kohli अगर फिफ्टी बनाए तो भी लोग सवाल उठा दें यार स्ट्राइक रेट खराब है, फिफ्टी ना बनाए तो भी लोग सवाल उठा दें यार तुमने फिफ्टी नहीं बनाई।
जी।
अब बंदा करे तो करे क्या यार, अब बंदा आके पूरे बीस ओवर बैटिंग भी कर रहा है, वो बीस ओवर बॉलिंग थोड़ा कर लेगा, बीस ओवर सा, सारे कैच थोड़ा लपक लेगा। अपना हंड्रेड परसेंट विराट ने दिया है, बल्कि मैं कहूँगा थाउजेंड परसेंट अपना दिया है। अब फिर भी उनके लोग पीछे पड़ते हैं तो फिर तो वही है ना कि कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना।
नहीं, इस बात I think बिल्कुल ये बात भी सही है, लेकिन विराट ने भाई जब जब मौके उनको मिले उन्होंने मौकों पर उन्होंने खूब रन बनाए हैं, और एक आध मैच तो वो भी याद आता जहां 200 प्लस का स्ट्राइक रेट था virat kohli का। लेकिन अब, अब आपसे दो सवाल मैंने पूछने दोस्तों, आप भी बताइए भाई, किसी को लगा था 20 दिन पहले कि आरसीबी की टीम टॉप फोर में जाएगी, नंबर वन चीज, क्योंकि हर किसी ने जो फॉर्मर क्रिकेटर है उन्होंने भी मना कर दिया था शायद मुश्किल है मोनू, और आपसे मैंने पूछा था अखिल जी, आपने भी ये कहा था कि यहां से तो बहुत मुश्किल है, और लेकिन जिस तरह का कमबैक किया है, सॉलिड विनिंग मोमेंटम उस टीम के साथ है।
जी।
अब ऐसे में अगर आपसे पूछा जाए वही फाइनल किसके बीच होगा, कौन सी वो दो टीमें होंगी, क्योंकि केकेआर है, RR है, एसआरएच है और अब आरसीबी का नाम भी जुड़ गया है। अब चार टीमें हैं। अखिल जी, अब बता दीजिए आपकी सटीक प्रेडिक्शन क्या रहने वाली है?
कड़ा सवाल, बड़ा सवाल, RR versus RCB final 26 मई, लॉक कर दिया जाए।
वाह, लॉक कर दिया जाए 26 मई RR वर्सेस
26 मई RR versus RCB Chepauk stadium IPL 2024 final.
हम्म लेकिन दुविधा के लिए आपके लिए भी होगा, फिर आप किसका सपोर्ट करेंगे? एक तरफ आपकी टीम है RR की टीम और एक तरफ आरसीबी है, किसके साथ जाओगे?
यार ऑब्वियसली मेरा दिल तो राजस्थान के लिए धड़केगा ना, मैं तो RR को ही सपोर्ट करूंगा।
हम्म हम्म मैं भी बता दूं ऐसे,
बताना पड़ेगा मोनू चहल।
चलिए मैं आरसीबी और एसआरएच के साथ जा रहा हूं। 2016 में जो हुआ था जी यार, देखिए दोस्त, RR की टीम नो डाउट आउटस्टैंडिंग खेल खेला है, लेकिन भाई आरसीबी ने जो जो नीचे से उठकर आए ना, वो टीम और खतरनाक हो जाती है।
दगाबाज दगा, देखिए ये होते हैं दगाबाज दोस्त,
अब आरसीबी का अगर आप टेम्पलेट देखो, खेलने का तरीका अगर आप देखोगे भाई, उनका बड़ा अच्छा लगा मुझे। कल आपको याद होगा सीएसके के साथ जो बैटिंग की थी, बड़ी समझबूझ वाली बैटिंग थी। ऐसा नहीं था कि वो अटैकिंग के लिए गए स्टार्टिंग में ही, उन्होंने पहले ओवर में सिर्फ दो रन बनाए थे, अगले ओवर में फिर उन्होंने काउंटर अटैक किया। जैसी ही बारिश आई दोनों बैट्समैन फंस गए। जैसे ही मिचेल सेंटनर आए, तीक्ष्णा आए, कभी गेंद ऊपर कभी नीचे, एक्स्ट्रा बाउंस जो मिला वहां भी फैफ बीट हुए, कई बार विराट बीट हुए।
ये तो है।
लेकिन जब मोमेंटम दोबारा आया, जब अटैक किया, तो हर एक बैट्समैन ने वो बहती गंगा में हाथ धोए, चाहे मैक्सवेल हो, रजत पाटीदार हो, विराट हो, फैफ हो, और स्कोर 218 बना दिया।
यस।
अब ये 18 खेली बड़ा दिलचस्प था ना, कल भी 218 ही बन गए वैसे, और 201 बनाने थे, लेकिन वो चूक हुई और धोनी से हुई या फिर उनकी बैटिंग लाइनअप हुई, ये सवाल दोस्तों आपके लिए छोड़ के जा रहे हैं हम। आप बताइए कि आपको क्या लगता है कि सीएसके की हार का सबसे बड़ा कारण क्या लगता है आपको, वो हमें बताइए। और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट कर लीजिए।